हेलो दोस्तों, मैं Parvez, click on YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा Google AdSense में आप अपना पुराना अकाउंट को चेंज करके एक नया अकाउंट आप कैसे ऐड कर सकते हैं, या फिर आप एक AdSense का नया यूज़र हो तो अपना bank account details कैसे ऐड कर सकता है, इसके बारे में मैं आज आपको डिटेल्स में बताऊंगा। और ये आप अपना स्मार्टफोन के थ्रू भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास एक लैपटॉप होना चाहिए या फिर आपके पास एक कंप्यूटर होना चाहिए। ये काम अपना मोबाइल फ़ोन जो स्मार्टफोन है उसके थ्रू भी आप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको दिखाऊंगा Google AdSense के थ्रू अपना अकाउंट को कैसे ऐड कर सकते हैं। तो काफ़ी व्यूअर्स को मालूम नहीं है AdSense क्या है। तो AdSense के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। AdSense जो होता है, आप अगर ऑनलाइन कुछ अर्निंग कर लेता है, कुछ कमाई कर लेता है तो Google AdSense में जमा होता है। AdSense में आप अपना बैंक का जो खाता है, अकाउंट है, उसमें ट्रांसफ़र कर देता है AdSense ने। तो इसके लिए एक अकाउंट का ज़रूरत होता है। तो इसीलिए मैं आपको सिखाऊंगा अकाउंट को कैसे ऐड कर सकता है या फिर चेंज कर सकता है। तो दोस्तों, अगर चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल को दबा के नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना। तो चलिए दोस्तों, अपना ब्राउज़र को खोल लेता हूँ। सबसे पहले ये अपना जो क्रोम ब्राउज़र है इसको मैं खोल लेता हूँ। इसको मैं अभी खोल लिया और खोलने के बाद अपना जो AdSense है उसको आप खोल लेना। तो आप लोगों को मालूम है अपना AdSense खोलना। ये रहा दोस्तों Google AdSense। इधर सबसे ऊपर अपना स्मार्टफोन में करने के लिए सबसे ऊपर आपको दिख रहा है थ्री लाइन है, तो थ्री लाइन के ऊपर जाना है। प्रोसेस दोस्तों एक ही है, आप चाहे कंप्यूटर में कर रहा हो या फिर अपना मोबाइल में कर रहा हो, एक ही है। तो ये थ्री लाइन के ऊपर आपको जाना है और इधर आकर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, पेमेंट वाला जो ऑप्शन है, इसको आपको टच कर लेना है। इधर थोड़ा प्रोसेस हो रहा है, पेमेंट का जो ऑप्शन है ये खुलेगा अभी। इधर थोड़ा सा नीचे जब आएगा तो इधर आपको दिख जाएगा मैनेज पेमेंट मेथड। ये जो जगह है इसको आपको टच कर लेना है मैनेज पेमेंट मेथड के ऊपर। तो इधर दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो एक अकाउंट हमने पहले से ऐड करके रखा हो, कुछ डिजिट इधर दिखा रहा है अकाउंट का जो लास्ट का डिजिट है, तो ये प्राइमरी में है। तो जब भी कुछ अर्निंग होता है इस अकाउंट में आके जमा होता है। आप एक फर्स्ट टाइम है तो इधर आप नीचे आपको दिख जाएगा add payment method, या फिर आप पुराना यूज़र से तो भी आपको दिख जाएगा add payment method. तो add payment method आप दूसरा भी सिलेक्ट कर सकते हैं।
जैसे आप पुराना यूज़र है तो आप दूसरा अकाउंट को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो, तो add payment method के ऊपर आपको टच करना पड़ेगा। और इधर आप देख सकते हैं एक नया फॉर्म खुल चुका है। तो इधर add payment method, जो भी अपना न्यू अकाउंट है उसको आप ऐड कर सकते हैं। तो इधर दोस्तों ऐड करने के लिए क्या क्या इन्फॉर्मेशन आपके पास होना चाहिए, तो आपके पास एक bank account होना चाहिए, उसके बाद आपके पास IFSC code होना चाहिए, उसके बाद Swift IBC code जो है वो आपके पास होना चाहिए। तो अपना जो पासबुक है, बैंक का जो पासबुक है उसके अंदर ये लिखा रहता है, जो account number, नाम, बैंक का नेम, ये तो लिखा रहता है, ब्रांच का नेम लिखा रहता है, लेकिन Swift कोड जो है लिखा नहीं रहता है, बैंक खाते के ऊपर लिखा नहीं रहता है। तो Swift कोड को पता करने के लिए एक बार आपको अपना जो ब्रांच है उधर आपको विजिट करना पड़ेगा। उधर मैनेजर के जाके आप बात कर लेना, मेरे को Swift कोड चाहिए, तो मैनेजर आपको प्रोवाइड करा देता है। वो एक बार पूछ सकते हैं आपको किस वजह से चाहिए, तो आप बोल देना मेरा बाहर मुल्क से एक ट्रांजैक्शन होगा, तो वो आपको दे देगा Swift code, Swift IBC code जो होता है वो आपको दे देगा। उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं इंटरमीडिएरी बैंक, तो ये ज़रूरी नहीं है, ये ऑप्शनल है, सब ऑप्शनल है। और एफएफसी और एफबीओ ये सब ज़रूरी नहीं होता है। बस इधर जो मेन इम्पोर्टेंट होता है bank account, account number, IFSC code और Swift IBC code, ये ज़रूरी होता है। और इधर आप किसी का भी अपना account number जो रिश्तेदार में है, जिसके अकाउंट में आप पैसा रिसीव करना चाहते हैं, वो किसी का भी account number आप इंटर कर सकता है। ज़रूरी नहीं है कि आपका AdSense account है आपका ही account number इधर इंटर करना पड़ेगा। आप अपना फादर का, मदर का, सिस्टर का, किसी का भी अकाउंट इधर ऐड कर सकते हैं। और जिसका भी ऐड करेगा, इधर आप देख सकते हैं नेम ऑन bank account, तो bank account में आपका नाम क्या है ये आपको देना पड़ेगा, चाहे आप किसी का भी दे रहा हो। तो इधर का जो फॉर्म है मैं भर देता हूँ और भरने के बाद सबमिट करके मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों इधर मैं सारा ऑप्शन इधर डाल दिया। तो जो ऑप्शन ऑप्शनल दिख रहा है आपको, सबसे पहले आपको दिख रहा है बेनिफिशियरी आईडी ऑप्शनल, ये आपको देना नहीं पड़ेगा। नेम ऑन bank account, जो भी जिसका अकाउंट में आप रिसीव करना चाहते हैं पैसा वगैरह। नेम ऑन bank account, तो अपना bank account में जो भी नाम है, चाहे अपना मम्मी का हो या फिर पापा का हो, उस नाम को आपको इस जगह में देना पड़ेगा। उसके बाद बैंक का नाम क्या है, जिस भी कंट्री का हो उस बैंक का नाम क्या है वो देना पड़ेगा, तो नाम आप डाल देना। उसके बाद जो IFSC code है वो दे देना। तो जो भी भरेगा दोस्तों इधर आप कैपिटल लेटर में भरना, इधर स्मॉल लेटर नहीं चलेगा, आप कैपिटल लेटर में भरना पड़ेगा। और जो भी भरेगा आप सही सही भरना, क्योंकि ये जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। तो ये सब मैंने सब कुछ भर दिया और भरने के बाद इधर नीचे ये जो ऑप्शन है इंटरमीडिएरी जो बैंक है ये ज़रूरी नहीं है, ये सब ऑप्शनल है। इधर आप देख सकते हैं इंटरमीडिएरी बैंक नेम ऑप्शनल, ये इंटरमीडिएरी Swift IBC ऑप्शनल, ये सब ऑप्शनल है। तो सबसे नीचे इधर आप देख सकते हैं set as a primary payment method, तो इधर टिक लगा लेगा तो क्या होगा, अपना जो जो भी इधर से अर्निंग होगा तो ये इस अकाउंट नंबर के ऊपर अपना ये रिसीव होगा। तो आप सेव कर देना तो सेव हो जाएगा। इधर मैं सेव करूँगा अभी और ये जो है अभी सेव हो चुका है। तो इधर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर जो है अभी मैंने ऐड किया हो, ये अभी प्राइमरी दिखा रहा है। तो इसका जो लास्ट का जो डिजिट है वन फोर नाइन, तो अभी हमने इसको ऐड किया था। और ये जो दिख रहा है मैं आपको दिखाया था इससे पहले, तो इधर आपको नॉन में आ गया। तो इधर आप एक बात इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, जो नॉन है इसको आप नॉन के ऊपर टच कर देगा तो प्राइमरी में चला जाएगा। आप प्राइमरी है तो उसको आप नॉन में सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जो भी मर्जी है आप उसको आसानी से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो इधर इस तरह से आप अपना पुराना अकाउंट को आप रिमूव करना चाहते हैं तो उसको आप रिमूव भी कर सकते हैं। तो यही था कुछ छोटा सा प्रोसेस जिसके ज़रिए आप आसानी से अपना bank account को ऐड कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर इससे रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। Thank you.